Hello my dear kids, I have a wonderful day to all of you. How are you all? I hope you all are fine. Siya, चाप से good morning करने कौन आया है? वाओ, आज तो S for sun और C for cloud आया है. And this is our GA class and today we are going to learn about a kitchen. हमारे घर में bedroom होता है, bathroom होता है और living room होता है और साथ में kitchen भी होती है ना? K for kitchen, तो kitchen में क्या होता है? Kitchen में तो ममा food cook करती है, है ना? Tasty tasty food cook करती है ना? कहाँ पर करती है? K for kitchen में. तो kitchen में क्या-क्या होता है? Let's see. तो ये तो है, ये है, ये है K for kitchen and kitchen में और क्या-क्या होता है? Let's see. वाओ, तो ये देखो, ये है C for container. क्या है ये? C for container, and container में तो food cook करते हैं, and ये देखो, ये है B for bowl, and ये big बाला bowl है न, small-small bowl भी होते हैं, and ये तो है master chef, and और क्या होता है kitchen में, वाउ, ये देखो, ये है R for refrigerator, क्या है ये? R for refrigerator, और क्या होता है kitchen में, ये तो है default drawer, default drawer, इसमें सामान को रखते हैं, ये है default drawer, and ये रेखो, refrigerator में क्या करते हैं, इसको हम लोग freeze में क्या करते हैं? इसमें तो हम food को रखते हैं, freeze तो खाने को खराब होने से बचाता है ना, तो ये है F for freeze या फिर refrigerator भी बोल सकते हैं, और क्या होता है kitchen में, kitchen में तो window भी होती है ना, ये है W for window, और क्या होता है, ये है tea for toaster, क्या है ये? ये है tea for toaster, इसमें bread को गर्म करते हैं ना, ये है tea for toaster, इसको क्या कहते हैं, ये है tea for toaster, और ये तो है, ये क्या है? ये है stove, ये है क्या कहते हैं, इसको gas stove, इसमें food को करते हैं, इसी से तो gas निकलती है ना, जो जलती है, आग भी रहती है तो इसको कहते हैं, gas stove, gas stop से ही तो खाना बनता है ये है ये देखो ये दिख रहा है ना आपको ये है M for Microbabe क्या है ये M for Microbabe इसमें क्या करते हैं इसमें हम खाने को गरम कर सकते हैं और ममा केक भी बनाती है ना तो वो किसमें बनता है Microbabe में किसमें Microbabe में तो ये है M for Microbabe एंड ये है S for Stove, Gas Stove और क्या होता है हमारी किचिन में? वाओ! ये देखो, ये है, ये क्या है? ये पता है किसी को ये क्या है? ये है Sea Fault Chimney क्या है ये Sea Fault Chimney? इससे किचिन में जो heat होती है, जब gas जलती है तो उसे heat ने कलती है, तो पूरी किचिन में गरम गरम लगता है ना? तो ये चिमनी ना heat को बाहर कर देती है ये चिमनी heat को बाहर कर देती है तो किचिन में फिर गर्मी नहीं लगती है ये है Sea Fault Chimney और ये है Sea Fault Cabinet क्या है ये Sea Fault Cabinet? and cabinet में क्या करते हैं cabinet में तो सामान रखते हैं and ये क्या है ये है P for plate P for plate and ये है M for microwave M for microwave microwave में क्या करते हैं microwave में तो cake bake करते हैं और food भी गर्म कर सकते हैं और क्या होता है वाउ ये देखो ये है B for bowl B for bowl क्या है ये say with me B for bowl और क्या होता है, वाउ, देखो, ये है small bowl, ये है gas stove, ये है gas stove, ये क्या है, food किस में बनाते हैं, container में, c for container, और क्या होता है, वाउ, ये क्या है, ये तो है p for plate, फूड को serve किस में करते हैं, हम लोग eat किस में करते हैं, plate में करते हैं, तो ये है p for plate, and ये है b for bowl, और क्या होता है, और वाउ, ये देखो, ये तो है d for draw, डी for draw, इस में सामान रखते हैं न, जो भी kitchen का होता है, तो उसको रखते हैं, ड्रॉर में, ये है d for draw, ये है cabinet, ये cabinet है, and ये ड्रॉर है, और ये क्या है, ये तो है, ये है sink, as for sink, and ये है t for tap, tap को क्या कहते हैं, null, null से पानी आता है न, and sink में क्या होता है, sink में, तो बटन साफ करते हैं, तो ये है s for sink, and ये है t for tap, तो आज हमने किस के बारे में learn किया, k for kitchen, हमारी kitchen में क्या-क्या होता है, and आपको भी search करना है, आपकी kitchen में क्या-क्या हो, okay, bye, have a good day, take care.